लास्ट वीक आप सभी लोगों को ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए हमने कहा था, मैक्सिमम लोगों ने ट्रेड्स एग्जीक्यूट किए और ये डायरेक्ट Whatsapp के ऊपर कॉन्टिन्यूसली उसका डिस्कशन भी हो रहा था। आ, एक वीडियो आप लोगों को हमने शेयर किया था व्हेन नॉट टू ट्रेड का। ये वीडियो हमने शेयर किया था मंगलवार को। हुआ ये कि मंडे को जो मिस्टेक्स हुई थी वो मंगलवार से होनी कम हो गई। ट्यूसडे के बाद वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे ट्रेड्स बहुत अच्छे हुए। कुछ कंडीशंस हमने बताई थी। कई बार ऐसा होता है कि सेटअप अपना पूरा बन रहा है, हायर टाइम फ्रेम की भी रीडिंग्स हमको समझ में आ रही है, लोअर, हर एक चीज़ समझ में आती है, लेकिन फिर भी कुछ कंडीशंस ऐसी बनती कि फिर पर्टिकुलर वो ट्रेड में सेक्रीफाइस करना पड़ जाता है, छोड़ना पड़ता है। वहाँ से वो ट्रेड्स होने बेहतर हुए और बहुत बेहतर हुए, क्योंकि ये ट्रायल बेसिस पर था। इसके बाद में लास्ट वीक हमने आपको हायर टाइम फ्रेम के कुछ फॉर्मेट्स दिए थे प्रैक्टिस करने के लिए, विच इज़ थ्री प्लस टू, जिसमें वॉल्यूम के अकॉर्डिंग हम लोग हायर टाइम फ्रेम पर कुछ पॉइंट्स देखते थे। अब लोअर टाइम फ्रेम पर हम लोग आएंगे। लोअर टाइम फ्रेम पर एंट्रीज, एंट्री लेने का एक पैटर्न हम बताएंगे आज आपको। आप ये मान करके चलो कि बहुत प्यारा, बहुत अच्छा सिस्टम बन सकता है, द बेस्ट एंट्री पैटर्न हो सकता है ये। बस एक बार इसका सही से यूज, इसकी प्रैक्टिस, जितनी ज़्यादा से ज़्यादा इसकी प्रैक्टिस कर लोगे ये उतना ही अच्छा आपके लिए काम करेगा। ये होता क्या है, डे टाइम फ्रेम पर इसको हम लोग कैसे कोरिलेट करते हैं, लोअर टाइम फ्रेम पर इसके कोरिलेशंस क्या होते हैं, रीडिंग्स कैसे करेंगे, वॉल्यूम्स क्या इसके अंदर कैसे यूज होगा, एक एक चीज़ हम लोग डिस्कस करेंगे। तो जो भी छोटे छोटे नोट्स होंगे ना, इन्हें बना लेना। लेकिन जनरली आज जो डिस्कशन होगा वो लोअर टाइम फ्रेम पर इस एंट्री पैटर्न को मद्देनजर रखते हुए, ये मतलब सेंटर में यही रहेगा। बाकी नेकेडली तो ये यूज़ नहीं होगा कि कहीं पर भी लगा दो आप, वैसे तो दिन में बीस जगह ये बनेगा, हर जगह तो इसका यूज़ हम कर नहीं लेंगे। हमें एक सही पॉइंट ऑफ एक्शन पर ही इसका यूज़ करना है। अब ये पॉइंट ऑफ एक्शन धीरे धीरे करके आगे की तरफ हम आपको बताएंगे, लेकिन जिन्हें नहीं मालूम वो धीरे धीरे करके आगे की तरफ हम आपको बताएंगे, जो कि हायर टाइम फ्रेम के होंगे। बाकी ये पैटर्न सभी लोग प्रैक्टिस करोगे। इसके ट्रेड्स के ऊपर जो डिस्कशन रहेंगे, लास्ट वीक जो ट्रेड्स किए गए थे इसके ऊपर जो डिस्कशन है वो हम लोग कल करेंगे कंटिन्यूसली। लाइव मार्केट में भी तो लाइव मार्केट में तो कंटिन्यू हम लोग डिस्कशन कर ही रहे हैं कल, और हम इसका एक डीप डिस्कशन को चार्ट्स पर देखते हुए सारी चीज़ें समझते हुए उसको करेंगे हम। अब इस फॉर्मेट पर आते हैं। देखो ये स्लिप फॉर्मेट होता है, इसमें टोटली हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर थ्री कैंडल्स यूज करते हैं, जो कि पूरी तरह से कोरिलेट करती है मेरे डे टाइम फ्रेम के लेवल्स पर। अभी हम लोग डे टाइम फ्रेम बाद में देखेंगे, पहले इस थ्री कैंडल्स के स्लिप फॉर्मेट को देखेंगे। ये होता क्या है एक्चुअली। देखो जैसे हमें निकालने होते हैं अपने पॉइंट ऑफ एक्शन। अब इन पॉइंट ऑफ एक्शन के लिए जनरली जो हम लोग यूज करते हैं अपने डे टाइम फ्रेम का करते हैं। लास्ट टू लास्ट वीक हमने आपको वन आवर टाइम फ्रेम का एक फॉर्मेट बताया था, थर्टी मिनट्स का टाइम फ्रेम था, दो टाइम फ्रेम्स थे, Day time frame point of actions जब हम लोग निकाल रहे हैं हायर टाइम फ्रेम के, कि जिसके अकॉर्डिंग हम लोग अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस सेट कर लेते हैं कि हमें एक्चुअली अगर एग्जीक्यूशंस करने तो किस पॉइंट पर करने। अब जस्ट इमेजिन हमारे पास एक ये एरिया आ गया जो कि मेरी डे टाइम फ्रेम की लाइन है। अब ये डे टाइम फ्रेम की लाइन हम लोग निकालते क्यों हैं? देखो कॉमन सेंस है, आप कॉमन सेंस लगाओ। जैसे डे टाइम फ्रेम की लाइन है, अगर हम इसे निकाल रहे हैं तो क्यों निकाल रहे हैं? क्या सिर्फ देखने के लिए? ये बात हम इसलिए बता रहे हैं क्योंकि ब-, ब-, बेशक ट्रेड्स अच्छे हुए हैं, लेकिन फिर भी कुछ लोगों ने बहुत कॉमन मिस्टेक्स की हैं। जब मेन फेज में हम लोग चलेंगे ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, तब ये मिस्टेक्स ना हो। डे टाइम फ्रेम ही हमारा पॉइंट ऑफ एक्शन होगा। इसका मतलब कि अगर हमें कुछ भी लेना है, आपको एंट्री लेनी है, आपको कोई रीडिंग स्टार्ट करनी है, वो करेंगे हम इसी लाइन से। कोई भी एक्शन अगर आपको लेना है वो हम लोग इस लाइन से ही करते हैं। इसके बाद में इसका सेकंड सबसे बड़ा जो यूज होता है वो होता है स्टॉप लॉस। ये मेन इसके रीजंस होते हैं। और पूरी ट्रेडिंग आप ये समझ लो कि इन चार वर्ड्स के अंदर आपकी 50% ट्रेडिंग हो गई। अब हमारी डे टाइम फ्रेम की लाइन तो ये है, लेकिन अब आप प्राइस का वहाँ तक आने का वेट नहीं कर रहे हो, आपको लग रहा है कि यहीं पर हमें एंट्री ले लेनी चाहिए। हाँ ठीक है, हमने लाइन तो मार्क कर ली, लेकिन अब आप एंट्री यहाँ पर ले रहे हो। कोई सेंस बनता है इस बात का? ये लाइन फिर आपने क्यों टच की? पढ़ो ही नहीं फिर इस लाइन को, ड्रॉ ही मत करो, लोअर टाइम फ्रेम पर आओ और ट्रेड एग्जीक्यूट कर दो। स्टॉप लॉस के लिए कैसे होगा? अब मान लीजिए कोई ट्रेड हमें अगर एग्जीक्यूट करना है यहाँ पर, है ना, हमें बाई करना है, तो हम कोशिश ये करते हैं कि बाई करने से पहले जो स्टॉप लॉस हमारा मेरे डे टाइम फ्रेम के लेवल के नीचे स्टॉप लॉस जाए, ये सेफ रहेगा। बहुत बार ऐसा होता है कि हम यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस नहीं लगाते, वो डेंजर जोन में होगा, क्योंकि कंफर्मेशन ज़्यादा है, एक्सपेक्टेशंस है हमारी कि मूव दिखा सकता है, तो कभी-कभी हम अपना स्टॉप लॉस उठा करके इस वाली लाइन के ऊपर भी रख देते हैं। लेकिन ऐसा होता है कभी-कभी 100 में 2-4 ट्रेड होंगे कि हम यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस रख देंगे। तो ये चीज़ ब-, ब-, ध्यान रखना। अब ये नहीं कि 2-4 स्टॉप लॉस आप देखो, दो, अगर हमने 4 ट्रेड किए तो 4 ट्रेड्स में हमने अपना stop loss day time frame के लेवल के ऊपर रख दिया। अब ये चीज़ देख करके आप जितने भी ट्रेड एग्जीक्यूट करो सबके स्टॉप लॉसेस ऊपर रख दो, और बाद में हमसे कहोगे नहीं आपने तो रखा था हम भी रखेंगे, तो आप रखते रहो, जाएगा स्टॉप लॉस। आपको वो 4 ट्रेड दिख रहे हैं लेकिन बाकी के मेरे ट्रेड्स नहीं दिख रहे जिसको कि हमने अपने सिस्टम के अकॉर्डिंग किया। जो गलत चीज़ बहुत जल्दी सीखोगे। अब मान लीजिए डेली टाइम फ्रेम पर हमने अपना एक एरिया निकाल लिया, अब आते हैं लोअर टाइम फ्रेम पर। अब लोअर टाइम फ्रेम पर हमें देखना है, तो ये चीज़ हमने पहले भी आपको बताई कि अगर किसी प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो वो क्या करता है। एक बेसिक नेचर क्या होता है प्राइस का, अगर उसे ऊपर की तरफ मूव करना है तो वो सपोर्ट को, रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा। अगर उसे नीचे की तरफ जाना है तो क्या करेगा, डाउन साइड की तरफ जाना है, रेजिस्टेंस प्रोटेक्ट, है ना। ये तो बहुत कॉमन सी चीज़ है, कोई भी स्टॉक उठा के देख लो, अगर वो नीचे गिरा तो अपने सपोर्ट को ब्रेक करेगा और रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट करते हुए ही जाएगा। ऊपर की तरफ जाना तो रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा और सपोर्ट को प्रोटेक्ट करता हुआ चला जाएगा। अच्छा, ये बेसिक नेचर है, आप इसको ऑब्जर्व करो। अब मान लो डेली टाइम फ्रेम पर हमने कोई एक एरिया अपना निकाल लिया, अब लोअर टाइम फ्रेम पर प्राइस वहां पर आ रहा है, देखो ये कर क्या रहा है, क्या हो रहा है इसके अंदर। या तो प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ जाएगा, अपने डे टाइम फ्रेम के लेवल पर आएगा, सपोर्ट फॉर्म करेगा, वो नीचे की तरफ गिर जाएगा। दूसरा क्या होता है कि प्राइस मान लो आपके लेवल के ऊपर नहीं, वो आपके लेवल के नीचे है, तो फिर तो वो ऊपर की तरफ जाएगा ना, अप साइड की तरफ जाएगा। अब यहाँ पर अगर आ रहा है तो हम लोग तो ये देखें क्योंकि प्राइस हमारा अगेन एंड अगेन रेजिस्टेंस को ब्रेक कर रहा है, प्रोटेक्ट कर रहा है अपने सपोर्ट्स को। इसका तो मतलब ये हुआ है कि प्राइस को फिर के सपोर्ट प्रोटेक्शन रेजिस्टेंस ब्रेक मतलब कि तो अप साइड की तरफ जाना चाहिए। अब क्योंकि प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है और आप ट्रेड मार दोगे, क्योंकि हायर टाइम फ्रेम के एरिया आपके पास नहीं है, आपने हायर टाइम फ्रेम का लेवल ड्रॉ ही नहीं किया। अगर हायर टाइम फ्रेम का एरिया आपने ड्रॉ किया तो आपको समझ में आ जाएगा कि जो हमारा मास्टर रेजिस्टेंस पॉइंट है वो ये है। अगर इस ऊपर की तरफ जाना तो हमारे रेजिस्टेंस को ये ब्रेक करेगा। अगर इसने रेजिस्टेंस को ब्रेक नहीं किया और रेजिस्टेंस के पास में किसी भी एक सपोर्ट को ड्रॉ करके सपोर्ट फॉर्म करके वो नीचे की तरफ आया तो होता यही है कि उसने अपने सपोर्ट को प्रोटेक्ट कर लिया और सॉरी रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर लिया और सपोर्ट को कर दिया ब्रेक। जब आप डेली टाइम फ्रेम पर रीडिंग करके लोअर टाइम फ्रेम पर आओगे ना, तब आपको रीडिंग्स करनी होंगी। अभी चार्ट पर चलेंगे, इसको देखेंगे हम लोग। अभी थ्री कैंडल्स कौन सी हैं इसको जल्दी से समझ लेते हैं। देखो वैसे वर्सा लेकर के चलेंगे, फर्स्ट एंड सेकंड दोनों ही देखेंगे। सबसे पहले में क्या होता है, सेकंड पेयर जो हमारा बनता है एक सिंगल कैंडल का होता है। सेकंड में क्या है, वन ग्रीन कैंडल। ये देखने में आपको कैसी लगेंगी, दो रेड कैंडल्स। अब दो रेड कैंडल्स लाइक कि प्राइस आपका कुछ इस तरह का है और एक ग्रीन कैंडल। इसके बाद में जो दूसरा आप देखोगे, देखो बहुत छोटी छोटी चीज़ देखना, जब हम लोग काम करने बैठेंगे ना तो कैंडल्स में बहुत छोटी छोटी हरकतों को भी देखते हैं। तो एक तो ये हो गया, जो थर्ड वाली कैंडल ये हमारी सेकंड वाली कैंडल के ऊपर निकल गई। यहाँ पर भी ऐसा ही हुआ, देखो विक निकली, यहाँ पर क्लोजिंग हो गई, यहाँ प्रॉपर विक निकली। अगर ये विक भी नहीं निकली होती, प्राइस सीधे नीचे की तरफ होता, हम तब भी इसको कंसीडर कर लेते। या फिर इसका जस्ट आप अपोजिट लेकर के चलो, अपोजिट डायरेक्शन कि प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है, यहाँ से नीचे की तरफ जाए। अब जैसा हमने यहाँ पर ड्रॉ किए थे, सेकंड वाले केस में क्या हुआ, यहाँ पर प्रॉपर क्लोजिंग हो गई। आप देख लो एक भी कोई फॉर्मेशन आपको मिल जाए, जैसे एक दो, हमें चाहिए सेंटर वाले कैंडल के नीचे क्लोजिंग, ठीक है, क्लोजिंग। एक्चुअली ये तीन कैंडल्स मिल करके ना एक बहुत अच्छा स्लिप पॉइंट आप यहाँ से अपने एंट्रीज कर सकते हो। ये एंट्री की एक निशानी होती है, लेकिन ये देखनी कहाँ पर है, ये दिन में आपको बहुत बार बनती हुई दिखाई पड़ेंगी। हमें देखना है ये मेरे इस वाले लेवल पर, which is called our point of action, day time frame का लेवल। अब डेली टाइम फ्रेम पर आपको अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस निकालना है, तो डेली टाइम फ्रेम पर आप कैसे निकालोगे? डेली टाइम फ्रेम पर चलो वही वाला लेते हैं जो आपको बताया था हमने, ठीक, ये वाला फॉर्मेट ले लेना है, ये वॉल्यूम्स हमने ड्रॉ की है। प्राइस का पता ना, जैसे लास्ट वीक हमने बताया था सेम वैसे ही रहेगा, चेंज मत करना, कुछ भी चेंज मत करना। ये आपका डे टाइम फ्रेम का है। हायर टाइम फ्रेम पर आप इस तरह से अपने लेवल्स निकाल लोगे। लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के आपको अपने ये वाले फॉर्मेट्स देखने, और ये याद रखना जैसा हमने कहा था ये बहुत बेसिक है।
अभी एंट्री लेने के लिए तो हम आपको फॉर्मेट्स बताएंगे, जैसे कुछ फॉर्मेशन है अपने डबल बुलिश डबल बेरिश है, या करीब आठ फॉर्मेशन हैं जिनका यूज़ करते हैं। तो ये बहुत बेसिक है, एक एक करके क्लियर करेंगे उसे। तो अभी डे टाइम फ्रेम पर मान लो आप इस तरह से अपने लेवल्स निकाल लेते हो, डेली टाइम फ्रेम पर लेवल निकाल लेना और बाद में नेकेड आई से फिर हमें इसे रीड करना होगा। रीडिंग्स हम लोग कैसे करेंगे कि प्राइस अपने सपोर्ट पर है, प्राइस अपने रेजिस्टेंस पर है। मान लीजिए ये वाला, ये वाली फॉर्मेशन आपने देखी कहीं पर, अब फॉर्मेट देख लेने के बाद में आप, आपने जहाँ पर भी देखा आपने सोचा चलो हम ट्रेड मार देंगे, लेकिन फॉर्मेशन तो बन गई, फॉर्मेशन ने आपको एरिया भी दे दिया। अब उस एरिया पर स्टार्ट होता है आपका मेन काम। ये तो बहुत फर्स्ट लेवल का काम हो गया कि फॉर्मेशन देखा। हमने लास्ट वीक बताया था ना आपसे कि आपको जहां पर भी लेवल दिखाई पड़े आप ड्रॉ कर लेना और उसके बाद में नेकेड आई से उसकी एनालिसिस करना। जैसे कि डे आवरली टाइम फ्रेम पर हम लोग करते थे कि आवरली टाइम फ्रेम पर हमने एक एरिया अपने निकाले और वहां पर हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा हमारे लेवल पर आ रहा है, रुक रहा है, फिर से आ रहा है, फिर रुक रहा है, फिर आ रहा है, फिर रुक रहा है। या रेजिस्टेंस लेवल पर जैसे ही गया वैसे हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा रेजिस्टेंस पर गया, वहां पर जाने के बाद में फिर से स्टक हो गया, फिर रेजिस्टेंस पर, फिर स्टक होकर के नीचे, फिर स्टक। मतलब एक ऐसा लाइन जहां पर प्राइस आपका स्टक हो रहा है। अब हम इन फाइव कैंडल्स के थ्रू अपना रेजिस्टेंस ड्रॉ कर लेते हैं। अब हमें ये देखना होगा कि क्या पर्टिकुलर वो स्टॉक हमारा रेजिस्टेंस को रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है, क्या वो resistance as a resistance confirm हो रहा है या नहीं हो रहा है, क्या वो support as a support confirm हो रहा है या नहीं हो रहा है। ये कंफर्मेशंस लेने के बाद में ही काम करेंगे। हाउ वी टेक कंफर्मेशंस, ये कैसे ली जाएंगे, हमें प्रॉपर रीडिंग्स करनी पड़ेंगी। वहां पर एक एक कैंडल को आपस में कोरिलेट करना पड़ेगा कि कब कब प्राइस हमारा हमारे लेवल पर आया रुका, लेवल पर आया रुका। जब हम एक बार ये चीज़ कंफर्म कर लेते हैं कि हाँ ये जो रेजिस्टेंस पॉइंट है प्राइस यहाँ पर रुक रहा है, तो जिस दिन हम ट्रेड करेंगे पॉसिबिलिटीज हैं उस दिन भी रुक सकता है। हमने अपना एरिया अपना निकाल लिया, अब हमें बाई करना है तो बाई, क्योंकि ये जो चीज़ में ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन हम नहीं बताएंगे, ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन फिर वो दूसरी चीज़ हो गई, पूरा वो क्लियर हो जाता है, साफ हो जाती है ना पिक्चर कि हमें ट्रेड किस दिशा में करना है। या मदर कैंडल फॉर्मेट बन गई विद वॉल्यूम, जैसे कि हम लोग ट्रेड करते हैं, तो उससे दिशा क्लियर है, या तो ब्रेकआउट करना है, ब्रेकडाउन करना है। इसके अलावा जितने फॉर्मेट्स हैं उन सभी में रहता है ना कि हमारी दिशा क्लियर है, हमें किस डायरेक्शन में काम करना है। अगर वो पैटर्न्स बने तो, तो फिर तो समझ लो हो गया, फिर आपका काम हो गया। लेकिन उसके अलावा देखना है तो फिर हमें रीडिंग्स करनी पड़ेगी। तो डेली टाइम फ्रेम पर लेवल्स निकालने के बाद में रीडिंग करो, लोअर टाइम फ्रेम पर है वहाँ पर भी रीडिंग करो विद वॉल्यूम, वॉल्यूम्स को मिलाकर। बहुत आसान है ये, बहुत आसान है। और जो एंट्री का मेथड है ये तो आप कहीं पर भी लगा दो, आपको बहुत अच्छे पैटर्न्स मिल जाएंगे। बाकी इससे भी अच्छे अच्छे हैं। तो ये एक चीज़ हो गई। हम लोगों ने भी क्या देखा, डेली टाइम फ्रेम और लोअर टाइम फ्रेम। अब थोड़ा सा जो बार बार हम बोल रहे हैं रीडिंग्स, अब उन रीडिंग्स पर आ जाओ। रीडिंग्स हम लोग कैसे करें, इसको रिमूव करते हैं। रीडिंग्स कैसे होंगी, हायर टाइम फ्रेम की रीडिंग्स आ जाती हैं।
अब मान लीजिए कोई एक कैंडल है, बहुत अच्छे से समझते हैं इसको, चलो यहीं तक रखते हैं। ये नॉर्मल प्राइस अपना चल रहा है। अब मान लो कि इस एक जगह पर, या फिर ये अपना एक रेजिस्टेंस पॉइंट हो गया, यहाँ से लेकर के हमने यहाँ तक इसको ड्रॉ कर लिया। प्राइस हमारा उस एक जगह पर जा कर के स्टक हो रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ, ठीक है। इसके अलावा एक जो दूसरी जगह हमको मिल रही है वो ये वाली है। यहाँ पर क्या हो रहा है कि प्राइस उसी जगह पर जाकर के स्टक हो रहा है, है ना। यहाँ पर स्विंग लगा ऊपर की तरफ। अब ये हमारा बिल्कुल हो गया हायर एरिया। अच्छा, यहाँ पर गौर करो, हमने कुछ वॉल्यूम्स ड्रॉ की थी। ये वॉल्यूम्स कैसी थी जो लास्ट वीक हमने बताया था आपको। इसके बाद में दो ग्रीन कैंडल्स हैं, तो आप इन दो ग्रीन कैंडल्स की वॉल्यूम्स को ड्रॉ कर दो। इन वॉल्यूम्स के रूल्स मालूम है ना कि तीन वॉल्यूम्स गिरते हुए क्रम में होनी चाहिए, बाद की दोनों कैंडल्स की वॉल्यूम्स कैसी होती हैं। अच्छा, यहाँ पर देखो जब हम ये ड्रॉ कर रहे हैं तो सपोर्ट पॉइंट हमारा कुछ निकल करके आ रहा है। अब यही यहाँ पर हम समझाना क्या चाह रहे हैं ये सब ड्रॉ करने के बाद में, हमने ड्रॉ तो कर लिया, बट अगर यही फॉर्मेशन आपको रेजिस्टेंस पर, रेजिस्टेंस पर एक दो तीन चार पाँच हाई टू हाई बिल्कुल हायर है, लोअर जो हाईएस्ट हाई उसको हम मार्क कर लेते हैं। अब देखो हम हाईएस्ट हाई मार्क कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर तो कुछ है ही नहीं, ना आगे ना पीछे, तो क्या इसकी कोई वैल्यू है? इसकी तो कोई वैल्यू नहीं है। वही हम सपोर्ट पर देख रहे हैं तो सपोर्ट पर लो ड्रॉ कर देंगे तो सपोर्ट पर हमारे पास एक एरिया निकल आता है। तो इसके कंफर्मेशन कहाँ से हुए कि फॉर्मेट्स ने हमें एक सपोर्ट दिया, यानी कि अब ये पर्टिकुलर स्टॉक हमारे इस सपोर्ट एरिया को एज अ सपोर्ट एक्सेप्ट कर रहा है। अब हम लोग अपनी इस फॉर्मेशन के थ्रू आगे की तरफ काम कर सकते हैं। लेकिन अब मान लीजिए यहाँ पर फॉर्मेशन बन गया और हमने एग्जैक्ट अपना जो हाई पॉइंट हमने इसको मार्क लिया, लेकिन यहाँ पर तो कोई वैल्यू ही नहीं है, कुछ नहीं, हम क्यों मार्क कर लेंगे इसको, सिर्फ एक कैंडल वहां पर गई है, इसकी बहुत ज़्यादा मेरे लिए कोई वैल्यू नहीं है, बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं है। जो हम लेकर के चलेंगे अपने इस सपोर्ट पॉइंट को लेकर के चलेंगे, क्योंकि भाई इस सपोर्ट पर देखो फॉर्मेशन भी मिल रही है, एक स्विंग भी बन रहा है, प्राइस पर सपोर्ट ले रहा है, तो यहाँ पर हम लोग काम करेंगे। अब देखो यहीं से वो रीडिंग का जो एक कह सकते हैं कि सिलसिला स्टार्ट होता है। अब पढ़ो, ये तो मिल गया ना, नेकेड आइज एनालिसिस हो गई अपनी, हमने एक ड्रॉ कर दी अपनी लाइन। अब यहाँ पर पढ़ो, देखो प्राइस क्या कर रहा है। अगर ये चीज़ आप समझ गए तो बस हो गया, बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए इसके अंदर कि प्राइस ने आपका एक सपोर्ट एरिया, मान लो अगर हम इस पॉइंट को अपना सपोर्ट कह लेते हैं, अगर अपना पॉइंट सपोर्ट है तो देखो प्राइस यहाँ पर आ रहा है ऊपर की तरफ, फिर से फिर ऊपर की तरफ, अगेन अगेन ये अपसाइड की तरफ, ठीक है। ये रेजिस्टेंस तो बना रहा है, देखो यहाँ पर भी रेजिस्टेंस बने, ये रेजिस्टेंस बने, है ना, मदर कैंडल्स वगैरह सब कुछ तो बन रही हैं, और ये ब्रेक हो रही है ऊपर की तरफ। बट ब्रेक होने के साथ साथ देखो वॉल्यूम्स नीचे की तरफ गिर रही हैं। वापस से प्राइस जब हमारा अप साइड की तरफ गया है तो इसके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है, प्राइस हमारा उसी जोन में आ गया जिस जोन से ये निकल के बाहर की तरफ गया था, प्राइस हमारा अगेन उसी जोन के अंदर आ गया।
ये बहुत आसान होता है देखो। और ये सब स्टार्ट कहाँ से हुआ? इस एक जगह से। वापस से प्राइस आपका घूम फिर के उसी जगह के अंदर आ गया यहाँ पर। अच्छा, जहाँ पर इसने स्विंग लगाया है, क्या वहाँ पर कोई रेजिस्टेंस का पॉइंट है? हमें तो नहीं दिख रहा है, एक सिंगल कैंडल है। बट जहाँ पर इसका लो लगा, यहाँ पर तो इसका सपोर्ट पॉइंट है। हुआ क्या कि इस एक जगह पर देखो प्राइस ने अपना एक रेजिस्टेंस बनाया, इससे ऊपर की तरफ ब्रेक किया, वापस से प्राइस हमारा उसी रेजिस्टेंस को, सॉरी ये सब, हाँ, इस वाले रेजिस्टेंस को नीचे की तरफ आकर के क्लोज कर गया। अब प्राइस अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस के अंदर है। अब अगर इसे ऊपर की तरफ जाना तो फिर ये यहाँ से ऊपर की तरफ चला जाए हमारे रेजिस्टेंस को ब्रेक करके। वापस से देखो प्राइस कहाँ पर आ गया, बिल्कुल मेरे सपोर्ट पॉइंट पर। और ये हमने ड्रॉ कैसे किया, जहाँ पर हमें ये फॉर्मेशन मिली हमने वहीं से अपना एक सपोर्ट एरिया ड्रॉ कर लिया। इतना आसान होता है पढ़ना। कोई भी चार्ट आप उठा लो, कोई भी चार्ट उठा लो। अच्छा, जब हम ये बोल रहे हैं कि बहुत आसान होता है पढ़ना, तो ज़रूरी नहीं कि सारे चार्ट्स पढ़ना आसान है। कुछ चार्ट्स होते हैं जिन्हें आप रीड नहीं कर पाते, तो उसको छोड़ दो, ज़बरदस्ती उसके पीछे ना लगो। हो सकता है दस चार्ट आप उठाओ, उसमें से तीन रीडेबल ही ना हो, ट्रेडेबल ही ना हो, छोड़ दो उन तीनों को। उन तीन के पीछे आप मगजमारी करते हो तो फिर लगता है यार हमें तो रीडिंग ही नहीं आ रही है। आसान आसान चार्ट्स उठाओ ना पढ़ने के लिए। कोई हम लोग ऑप्शन थोड़ी ना ट्रेड करें कि निफ्टी और बैंक निफ्टी के अलावा और हमारे पास कोई चार्ट ही नहीं है। वो फिन निफ्टी हो गया, मतलब घूम फिर के वही तीन चार चार्ट्स। और मेरे पास ढाई सौ अपॉर्चुनिटीज़ हैं। खाली F N O F N O में आ जाएगा तो आपके पास ढाई सौ से ज़्यादा स्टॉक्स मिल जाएंगे आपको काम करने के लिए। कैश सेगमेंट को तो बात ही नहीं करें, उसके बाहर निकल जाओगे तो बहुत ही ज़्यादा है। कम में आओ, जो आसान लगे, सपोर्ट मिल गया, आप देख लो आपको आपका पॉइंट ऑफ एक्शन मिल गया। अब हमें ये तो मालूम है कि प्राइस यहाँ से वीक हो रहा है, क्योंकि अगर इसे स्ट्रांग होना होता तो प्राइस यहाँ से मेरा स्ट्रांग होकर के ऊपर की तरफ चला जाता। ये अपने वीक जोन में आ गया, ठीक है, आने दो, सपोर्ट पर आ जाने दो, क्या बात है। अब सपोर्ट पर आया, अब आप करो ट्रेड। लोअर टाइम फ्रेम पर हमने बताया ना, प्राइस को अगर ऊपर की तरफ जाना है तो रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा, सपोर्ट प्रोटेक्ट करेगा। तो अब अगर इसको यहाँ से ऊपर की तरफ जाना है तो अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा, सपोर्ट को प्रोटेक्ट करेगा। अब अगर इसको नीचे जाना है तो क्या करेगा, सपोर्ट को ब्रेक करेगा, रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट करेगा। कोई भी स्टॉक अपने पॉइंट ऑफ एक्शन पर है और अपने रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट करके सपोर्ट को ब्रेक करना, मार दो आप शॉर्ट। यहाँ पर कुछ अपने सपोर्ट पॉइंट्स हमने मार्क किए हुए थे, काफ़ी दिन पहले के हैं, आज भी उसी जगह पर है तो चल रहा है, उसको हमने रिवाइज नहीं किया है एम के आर के अंदर। अब अपने रेजिस्टेंस पॉइंट पर आ जाओ। अब इन रेजिस्टेंस पर देखो कि प्राइस में हो क्या रहा है। पहली चीज़ तो वो फॉर्मेशन फाइंड करो जो फॉर्मेशन अभी हमने आपको बताई, काफ़ी मदद करेगी वो। जैसे हमें ये मालूम है कि प्राइस ऊपर से नीचे की तरफ मेरा गिरता चला आ रहा है, तो ओवरऑल तो ये एक डाउन ट्रेंड में है। अब अगर हमें ट्रेड करना है तो हमें कैसे ट्रेड करना होगा। यहाँ पर ग्रीन कैंडल, एक रेड कैंडल, इसने हमारी सेंटर वाली कैंडल का लो ब्रेक किया।
सेम चीज़ यहाँ पर बन रही है, दो ग्रीन कैंडल एक रेड कैंडल रेंज के अंदर है। यहाँ पर दो ग्रीन कैंडल एक रेड कैंडल सपोर्ट्स फॉर्म हो रहा है, दो दो तीन तीन फॉर्मेट्स बन रहे हैं। और याद होगा अभी हमने आपसे कहा था कि जब आप प्रैक्टिस करने जाओगे तो आपको एक ही स्टॉक में कई जगह ही सारी चीज़ें दिख जाएंगी। अब हर जगह तो हम यूज़ नहीं कर लेंगे इसको। हमें ये देखना है कि प्रॉपर अपने ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन के बाद में किस जगह पर है, कहाँ पर हमें ये चीज़ें दिख रही हैं। तो प्राइस तुम्हारा लो को ब्रेक करता हुआ नीचे की तरफ आ रहा है सीधे, और अब ये हमारे इस पॉइंट ऑफ एक्शन पर है। हमें ये देखना होगा कि हमें आगे की तरफ करना क्या है। डाउन ट्रेंड में याद रखना इस चीज़ को, प्राइस आपका डाउन ट्रेंड में है। डाउन ट्रेंड में हो जाने के बाद में आपके पास एक रेजिस्टेंस है, बन गया, क्योंकि दो ग्रीन के बाद में जब एक रेड कैंडल फॉर्म हो रही है तो इसका मतलब ये है कि लोअर टाइम फ्रेम पर ये एक रेजिस्टेंस क्रिएट हो रहा है। बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा अगर यहाँ पर जो रेड वाली कैंडल है इसकी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट भी अगर आपको देखने को मिल जाए। यहाँ पर देखिए ये दो ग्रीन कैंडल्स हैं और जो रेड वाली कैंडल है इसकी वॉल्यूम के ब्रेकआउट है। ब्रेकआउट इन द सेंस कि ये वाली जो कैंडल हमारी लास्ट ग्रीन कैंडल इससे ज़्यादा की वॉल्यूम से यहाँ पर देखो आई हुई है। यहाँ पर भी देखो वही चीज़ है, दो ग्रीन कैंडल है और यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट है, मतलब कि रेजिस्टेंस फॉर्म हो रहा है। नीचे की तरफ जाना तो क्या करेगा, रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट करेगा। प्रोटेक्शन के बाद में सपोर्ट्स को किया जाता है ब्रेक। अब आप इस पूरी फॉर्मेट का जो लोवेस्ट लो पॉइंट है आप उसको मार्क कर लो। ये आपके ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने के पॉइंट्स होंगे। जैसे ही आपको डाउन साइड की तरफ कोई क्लोजिंग्स मिले आप ट्रेड करो, और जो स्विंग होगा वहां पर अपने स्टॉप लॉस लगा दो। तो दो लाइन में हो गया क्लियर ये। लेकिन अगर आपके डे टाइम फ्रेम की, हम आपको एक बार डेली टाइम फ्रेम पर, जैसे ये मेरा ये लाइन थी डेली टाइम फ्रेम की, एक बार हम डेली टाइम फ्रेम पर लेके चलते हैं। ये एक रेजिस्टेंस एरिया है, ये वाला पॉइंट है ना। यूं ही नहीं कि कहीं पर भी हमने मार्क कर लिया, कहीं भी दिख गया हमको वो फॉर्मेशन तो हमने मार्क कर लिया, उठा करके बस लो कर दो ट्रेड। ऐसा करोगे तो फिर तो गड़बड़ हो जाएगी। याद है ना डेली टाइम फ्रेम पर अभी हमने क्या कहा था आपसे कि एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, इस रेजिस्टेंस पॉइंट पर प्राइस किस तरह के मूव्स कर रहा है इसको पढ़ो। यहां देखो प्राइस गया नीचे की तरफ गिर गया, फिर गया, फिर नीचे की तरफ आ गया, अगेन देखो ये उसी जगह पर गया नीचे, फिर गया, फिर नीचे, फिर से देखो प्राइस हमारा ऊपर की तरफ गया। अब अगर स्ट्रांग है तो फिर ऊपर चला जाए ना। ये वापस से मेरी रेंज के अंदर क्या करने आ रहा है, आपको क्या लगता है देखने से इसके अंदर क्या हो सकता है? कोई हमें अप ट्रेंड इसके अंदर नहीं दिखाई पड़ रहा है अभी के लिए फिलहाल। और ये अपनी इस ग्रीन वाली कैंडल के नीचे, क्योंकि यहाँ पे इसको सपोर्ट मिल सकता है, अगर ये सपोर्ट टूटा तो फिर ये सीधे नीचे की तरफ आ जाएगा। अब हमें ये देखना है कि मेरे डे टाइम फ्रेम की पॉइंट ऑफ एक्शन पर ये है। अब अगर लोअर टाइम फ्रेम पर हमें इसके अंदर अपनी ये चीज़ चेक करनी कि क्या इसके अंदर हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं या नहीं कर सकते। आपको स्विंग्स ड्रॉ करने पड़ेंगे इसके अंदर। बेसिक जो रीडिंग की स्किल है वो डेवलप करनी होगी, है ना। वो डेवलप करने के क्या क्या रास्ते हो सकते हैं, कौन कौन से माध्यम हो सकते हैं जहाँ से हम लोग अपनी रीडिंग्स को और बेहतर बना सकते हैं, वो चीज़ें हम बता देंगे। लेकिन रीडिंग करो, रीडिंग करके जितनी ज़्यादा से ज़्यादा चार्ट्स पर हो सके उतनी प्रैक्टिस करो। हमने लास्ट वीक आपको एक एक्सरसाइज दी थी जो डे टाइम फ्रेम का फॉर्मेट अभी हमने बताया था थ्री प्लस टू का, थ्री ग्रीन और दो रेड वॉल्यूम्स का, उसके ऊपर पूरे वीक हमने प्रैक्टिस कराई। कुछ लोगों ने तो बहुत अच्छी की, अच्छा कुछ लोगों ने नहीं भी की, जिन्होंने नहीं की तो मुबारक हो, पूरे पूरे हफ्ते का एक तरह से सत्यानाश किया। ज़्यादातर लोगों ने किया, पूरा रिकॉर्ड है मेरे पास, क्योंकि चार्ट्स जितने भी रहते हैं वो हम आपसे शेयर करवा लेते हैं, मांग लेते हैं, मेरे पास पूरा वो रहता है। कई बार ऐसा होता है कि हम चेक कर पाते, कई बार नहीं कर पाते, लेकिन कम से कम वो रिकॉर्ड तो मेरे पास मेंटेन रहता है। प्रैक्टिस करने का समय मिला, प्रैक्टिस आपने की, अब जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा उसका अभ्यास करो। अब जैसे ये डे टाइम फ्रेम का मेरे मेरा एरिया है, यहाँ पर देखो क्या हो रहा है, रेजिस्टेंस प्रोटेक्ट सपोर्ट के ब्रेकआउट, आप ट्रेड करो। यहाँ क्या हो रहा है इस एक जगह पर बताइए, जैसे ये डे टाइम फ्रेम का मेरा एरिया है, अभी अपनी एक्सपेक्टेशंस क्या है कि एमकेआर को नीचे की तरफ जाना चाहिए, क्या कर सकता है ये, इसके अंदर के मूव्स कैसे हो सकते हैं, पढ़ो, समझो उसको, देखो, सब कुछ आपके सामने है। बहुत ज़्यादा हम लोग इसके अंदर वो नहीं कर रहे हैं। एक बेसिक अपनी रीडिंग लगाओ, समझो क्या हो सकता है इसके अंदर। मार्केट चल रही है, बंद मार्केट में डॉक्टरी नहीं करनी है। हो सकता है आप इसके अंदर रीडिंग करो, एम के आर के अंदर रीडिंग करो और वो फ्लॉप हो जाए, नहीं चलेगी, लेकिन कम से कम इतना तो सुकून रहेगा कि हमने लाइव मार्केट में प्रैक्टिस की। ऑफ मार्केट बैक टेस्ट करना कोई इसके अंदर समझदारी नहीं है, कोई बहादुरी नहीं है। लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करो, कॉन्फिडेंस आता है। स्टॉप लॉस भी जाता है तो कम से कम वो स्टॉप लॉस जेन्युइनली जाता है, वो दिखाई पड़ता है। आप बैक टेस्ट करोगे उसमें स्टॉप लॉस गया तो आपको, आपको वो स्टॉप लॉस अपना दिखाई नहीं पड़ेगा, लगेगा अरे यार चलो दूसरा कर लेते हैं, हाँ इसमें तो प्रॉफिट हो गया, इसमें प्रॉफिट हो गया, इसमें प्रॉफिट हो गया। जब लाइव मार्केट में कैंडल्स बनते हुए फॉर्म होते हुए दिखाई पड़ती हैं तो एनर्जी बनी रहती है। हालांकि बहुत पेशेंस का काम होता है, बहुत बोरियत होती है इसके अंदर, आपका सर दर्द करने लगेगा, आप स्किप कर दोगे, आप फिर नेटफ्लिक्स पर चले जाओगे, आप फिर इंस्टाग्राम पर स्क्रॉल करने लग जाओगे। तो बहुत बहुत पेशेंस का काम है फिलहाल। अब यहाँ पर अगर मैं रीडिंग्स करनी तो हम कैसे करेंगे, हम ये देख रहे हैं कि ये एक सपोर्ट एरिया है मेरा, सपोर्ट टूट के नीचे की तरफ आया, कहाँ तक आया, मेरे डे टाइम फ्रेम के लेवल तक। देखो यहाँ पर इसने एक सपोर्ट फॉर्म कर दिया, सपोर्ट्स तो लगातार ब्रेक हो रहे हैं ना। कोई नूब होगा ना, कोई नया होगा, चलो बाई कर लो, हटाओ यहाँ से, बाई करते हैं। बेचारा कितनी बुरी तरह से पिटेगा जब यहाँ से उसका स्टॉप लॉस जाएगा। कोई भी बता देगा इस स्टॉक के अंदर होने क्या वाला है, एमकेआर के अंदर क्या होने वाला है। रीडिंग्स करो ऐसे, डे टाइम फ्रेम पर अपना एक एरिया निकालो, लोअर टाइम फ्रेम पर आओ, लग जाओ प्रैक्टिस के लिए। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सपोर्ट्स लगातार ब्रेक हो रहे हैं और ये बन रहे हैं आपके रेजिस्टेंस। कैसे रेजिस्टेंस बन रहे हैं? आपको यहाँ पर, यहाँ पर कोई मदर कैंडल दिखाई पड़ रही है कि एक ऐसी कैंडल है जिस कैंडल के अंदर एक, एक इतनी बड़ी फैमिली है उसकी, वो अपनी रेंज के बाहर निकलने नहीं दे रही है। प्राइस बाहर की तरफ जा रहा है, फिर से रेंज के अंदर आ जा रहा है, फिर से देखो ट्राई हो रहा है। क्या हो सकता है? ऊपर की तरफ जाना चला जाए, लेकिन अगर ये नीचे की तरफ आया और इसने लो तोड़ा तो क्या होगा? पॉसिबिलिटीज भी वही है कि लो टूट सकता है, लेकिन फर्क क्या है? हो सकता है हमने ये मदर कैंडल देख ली, हो सकता है आप लोगों ने भी देख ली हो, लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप लोगों में से सभी ने देख ली हो, लेकिन ड्रॉ कर लेने के बाद में बहुत आसानी से दिख जाएगा। तो मज़ा तभी है, चार्ट सामने है, आप उसको देखो, समझो, देखने से लग जाए। आपको पता है ना, जब किसी चीज़ कोई बहुत बड़ा सर्च ऑपरेशन किया जाता है, कोई बहुत बड़ा सर्च ऑपरेशन है, मान लीजिए एक दो तीन चार, चलो एक इतना बड़ा एरिया है, अब यह है हंड्रेड किलोमीटर्स का। अब हंड्रेड किलोमीटर्स के अंदर को आपको अगर सर्च ऑपरेशन करना है तो प्रोफेशनल्स पता है क्या करते हैं, वो सौ किलोमीटर में सीधे नहीं दौड़ पड़ेंगे, वो पहले दिमाग लगाएंगे अपना। इन सौ किलोमीटर्स को एक एक किलोमीटर के सौ हिस्से में हम लोग डिवाइड कर देते हैं। हंड्रेड पार्ट्स में हम इसको डिवाइड करेंगे इस तरह से करते हुए, तब आगे की तरफ जाएंगे एंड अपना सर्च ऑपरेशन यहाँ पर हम लोग कंप्लीट करेंगे। तो इससे ये होगा कि जैसे हमने छोटा हिस्सा कंप्लीट कर लिया, इसको हम चेक कर देंगे, हाँ यह वो ये हो गया, ये कंप्लीट हो गया, हमने इसको चेक कर दिया, हाँ ये भी हो गया, ये हो गया, ये भी हमने चेक कर दिया, ये हो गया, ये भी चेक कर दिया। ये सब क्या है, सौ kilometre one kilometre search operation. ये सिर्फ एक बात हम जो कि क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं, इतना बड़ा चार्ट है, पूरे चार्ट को आप सोचोगे कि हम पढ़ ले तो नहीं पढ़ पाओगे। उस चार्ट में एक छोटी छोटी फैमिलीज आपको देखनी पड़ेंगी, छोटी छोटी कैंडल्स देखनी पड़ेंगी कि वो कैंडल्स क्या कर रही हैं एक्चुअली। प्राइस तो ऊपर से नीचे की तरफ आ रहा है, लेकिन हम ये मदर कैंडल बहुत आसानी से दिख गई। हम इस मदर कैंडल के अकॉर्डिंग अपनी रीडिंग्स कर सकते हैं। वापस देखो प्राइस ने खींच लेना है इसको अपनी तरफ, रेंज के अंदर आ गया। आप ऐसे रीडिंग्स करो, आप पूरा लेकर के बैठ जाओगे चार्ट पिछले बीस घंटे का, सोचोगे पढ़ ले, नहीं नहीं समझ में आएगा। ये फॉर्मेशन लोअर टाइम फ्रेम की फाइव मिनट की बता दी हमने आपको, हाई टाइम की फॉर्मेशन बता दी, हो गया। लेकिन मेन काम तो रीडिंग का आता है ना, ये जो जितनी हम बकवास कर रहे हैं, मेन तो यही है। जब आप लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करने के लिए बैठोगे तो फिर यही सारी चीज़ें हैं जो कि जिसकी कमी की वजह से एनालिसिस में गड़बड़ी होती है। तो छोटे छोटे चार्ट्स को कुछ कुछ हिस्सों में बांट दो अपने।
है ना। कुछ कुछ हिस्सों में बांट दो और वो छोटे छोटे हिस्से क्लियर करने की कोशिश करो कि क्या हो रहा है, है ना। ये भी एक लैंग्वेज है। जब तक आपको ब-, ब-, जैपनीज हम लिख दे तो जैपनीज आपको समझ में नहीं आएगी, जब तक जैपनीज लैंग्वेज आप समझोगे नहीं। वो, वो कुछ लगेगा गिच पिच गिच पिच बच्चे ने कुछ लिख दिया ऐसे करके होता है ना, वो जिस तरह से जैपनीज लिखी जाती है, हमें तो वो लाइन ही दिखाई पड़ती है और तो कुछ नहीं दिखाई पड़ता है। और वैसे ही अब कैंडल्स अगर आप नहीं पढ़ पाओगे, नहीं समझोगे, तो कैंडल्स आपको क्या दिखेंगे, लाल हरी लाल हरी लाल हरी कैंडल्स दिखेंगे। लेकिन जब आपने उनको हिस्सों में बांटना सीख लिया, पढ़ना सीख लिया, तो वही चीज़ें आसान हो जाएंगी। आप लोगों में से बहुत से लोग जानते होंगे, मतलब काफ़ी एक्सपीरियंस होल्डर, ऐसा नहीं हमारे पास कि ब-, महीने दो महीने के एक्सपीरियंस लेकर के कोई बैठा है, सब चार चार पाँच पाँच साल आठ आठ साल के एक्सपीरियंस लेकर के बैठे हो आप लोग। लाइव मार्केट प्रैक्टिस करो, चल रही है ना प्राइस, मार्केट चल रही है, लाइव मार्केट उसकी प्रैक्टिस करो। कुछ और दिखाते हैं, जैसे हमें देखो रेजिस्टेंस मिल रहा है, एक दो तीन ग्रीन कैंडल्स हैं, बात की मतलब पूरा भी फॉर्मेशन बना हुआ है, तो हमें रेजिस्टेंस मिल गया। अब इस रेजिस्टेंस पे कैसे रीडिंग करनी है, आप लोग इस पर फंसे होगे लास्ट वीक। हमने क्या बताया, हमने तो ज़्यादा कुछ नहीं बताया था, हमने सिर्फ आपसे इतना कहा था कि आप चार पाँच कैंडल्स अपने देख लेना, पांच कैंडल्स से आपको रेजिस्टेंस सपोर्ट पॉइंट मिल जाएगा, वहाँ से अपना पढ़ना। लेकिन एक हमने हिंट दी दी थी कि आवरली टाइम फ्रेम पर जैसे हम लोगों ने एक्सरसाइज की थी कि प्राइस आया रुका, आया रुका, आया ये रुका, आया ये रुका, तो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट कौन सा बन जाता है, फिर ये वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट बन जाएगा, ऊपर का छोड़ दो। तो हमारे लिए सबसे ज़रूरी हमारा पॉइंट ऑफ एक्शन है, वो प्लेस, वो जगह जहाँ से हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करें। अब मान लीजिए यहाँ से हमें एक स्विंग मिल गया, ओके, हमने स्विंग अपना ये ड्रॉ कर लिया। अब रीडिंग करो, क्या हो रहा है रीडिंग में, क्या ज़्यादा करना है। देखो सबसे पहला तो मोटा मोटा देखिए समझ में आ रहा है कि ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, है ना। अब और क्या देखना है, और इसको स्ट्रॉन्ग करो, रीड करो। एक बड़ी सी पिन बार बनी जो कि हाई वॉल्यूम के साथ में थी। अब ये प्राइस जब अपसाइड की तरफ जा रहा था उस दिन, तो ये ग्रीन कैंडल बन रही थी पूरी, लेकिन वापस से प्राइस फिर नीचे की तरफ आ गया। तो एक सेल ऑफ हुआ था, बहुत तगड़ा सेल ऑफ हुआ था। और वापस से देखो प्राइस आपका उसी रेजिस्टेंस के अंदर ही फंसा हुआ है, फिर ये बाहर की तरफ नहीं निकला। अब इसे ऊपर की तरफ जाना तो क्या करना होगा बेचारे को, हमारी इस कैंडल को ब्रेक करके ही तो ये ऊपर की तरफ जाएगा ना। लेकिन प्राइस जब जब अपसाइड की तरफ जा रहा है नीचे की तरफ गिर रहा है, जैसे जैसे ये अपसाइड की तरफ जा रहा है ये नीचे की तरफ गिर रहा है। अब क्या हो सकता है, हमारे पास देखो दो एरिया निकल गए, एक तो हमको हमारा रेजिस्टेंस मिल गया, दूसरा एक ये वाला रेजिस्टेंस पॉइंट मिल गया। तो पॉइंट ऑफ एक्शन तो क्लियर हो गए कि हमें जो भी हरकत करनी है वो यहीं से करनी है। अगर इसे ऊपर की तरफ जाना तो हमें इस वाले पॉइंट के ऊपर से इसको ऊपर की तरफ निकल जाना होगा, नहीं जाना तो फिर जब तक ये ऊपर की तरफ नहीं जाएगा ये वीक ही रहेगा। ये देख लेना आप, बजाज फिनसर्व का चार्ट है, नेक्स्ट वीक खूब सर्च करना, खूब टेस्ट करना, खूब प्रैक्टिस करना है इसकी। इस तरह से आपको एक दो तीन दस बीस जितने चार्ट्स मिले सबकी प्रैक्टिस कर डालना। जब तक बजाज फिनसर्व इस वाले लेवल के ऊपर नहीं जाएगा ये वीक ही रहेगा, नहीं ऊपर जाने वाला। कॉन्फिडेंस के साथ में इसकी प्रैक्टिस करना, इन लेवल्स की प्रैक्टिस करना। आप आ जाओ लोअर टाइम फ्रेम पर। अभी हमने कुछ बताया था ना आपको कि अपनी फॉर्मेशन देख लेना, ज़्यादा हम पीछे नहीं चलेंगे, सिर्फ हम लास्ट डे को ही देखेंगे यहाँ पर। देखो यहाँ हो क्या रहा है, ये बारह बजे के बाद को मुझसे फिलहाल वो सब छोड़ दीजिए। ये एरिया है, ये हो गया ना, ये डेली टाइम फ्रेम का है। प्राइस ऊपर की तरफ गया, नीचे आ गया। इसने क्या किया, अपने सपोर्ट को ब्रेक करना शुरू किया। वापस देखो प्राइस नीचे की तरफ आया। यहाँ पर देखो इसने सपोर्ट बना दिया ना, जो फॉर्मेशन अभी हमने आपको पढ़ाई थी। यहाँ पर क्या बना, resistance, resistance protected, support break, support break हो गया ना। अपनी फॉर्मेशन बनी, फॉर्मेशन के बनते ही जैसे वो नीचे की तरफ टूटी, नीचे की तरफ चला गया। आपको कुछ इस तरह से अपनी रीडिंग्स को डेवलप करना है, याद रखना। ये दो चार दस दिन का काम नहीं है। आप ये मान करके चलो, अगर दुनिया में कोई भी काम है जो कि सबसे ज़्यादा टाइम टेकिंग प्रोफेशन है, विच इज़ स्टॉक मार्केट. कोई भी अगर आपसे कहे कि दो चार दस दिन में हो जाएगा तो उसकी बात मत मानना, कभी मत मानना। अगर आपसे कभी इन फ्यूचर कोई ऐसा आपको अपॉर्चुनिटी मिले कि आपसे कोई इस बारे में सलाह ले रहा है तो आप उसको समझा देना। स्टॉक मार्केट से आसान यूपीएससी है। आजकल के फैशन में हम इसको कब से कर रहे हैं, हमें लग रहा है ब, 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 बहुत समय हो गया है, मतलब 2011 से हम कर रहे हैं इसको, लगातार कर रहे हैं 2011, 2010-11 से, और बहुत अच्छी तरह से हमसे इंट्रोड्यूस करवाया गया था। हम दो हज़ार एक्चुअली दो हज़ार ग्यारह से इसलिए क्योंकि तब हम फर्स्ट ईयर में थे और फर्स्ट ईयर में चेंज करने पड़ते हैं हम लोगों को अपने सब्जेक्ट्स। वैसे तो नाइन्थ क्लास से ही हमें सब्जेक्ट्स अपने चेंज करने थे, तो नाइन्थ क्लास से फिर हमने अपना जो बेसिक स्कूल था हमने छोड़ दिया था, फिर हम दूसरे स्कूल चले गए थे। वहाँ पर हमें कॉमर्स से पढ़ाई करनी थी। नाइन्थ टेंथ हमने निकाल दिया। अब इलेवेंथ से हमें कोचिंग की ज़रूरत पड़ी, तो जो टीचर हमारे थे, जो हमें कोचिंग पढ़ाने वाले थे, वो एक्चुअली इस फील्ड में काम करते थे। शेयर खान वगैरह में शायद वो कुछ काम हम करते थे और ट्रेड वगैरह भी करते थे। उन्होंने हमें हमें क्या लाइक पूरी कोचिंग को ही जितने बच्चे थे सभी से इंट्रोड्यूस कराया। अब उस कोचिंग में कितने बच्चे थे क्या था, हम तुमकी आधो आधे क्या लगभग लगभग लोगों की शक्लें ही भूल गए, कोई कहीं होगा कोई कहीं होगा, है ना। लेकिन वो जो इंट्रोडक्शन था ना, तब से लेकर के अभी तक मेरा चल रहा है, वो जो मार्केट हमसे इंट्रोड्यूस कराई गई थी तो 2011 से। अब ये नहीं हम कहेंगे कि 2011 से हम लगातार ट्रेडिंग ही कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम प्रैक्टिस तब से मान सकते हैं कि तब से प्रैक्टिस कर रहे हैं, और सिर्फ इस हैसियत से हम आपसे ये बात बोल सकते हैं। सात सात आठ आठ साल से लोग लगे हुए हैं, नहीं सक्सेसफुल हो पा रहे हैं, हम भी नहीं हो पा रहे हैं, हम अभी फर्स्ट स्टेज में पड़े हुए हैं। फर्स्ट स्टेज में स्टेजेस लाइक क्या, आप स्टॉक मार्केट में काम करना होगा तो सबसे पहले आपको स्टॉक्स के ऊपर काम करना होगा, स्टॉक्स के ऊपर ही प्रैक्टिस करनी होगी। उसके बाद में फिर आप जब ज़्यादा अच्छे ज़्यादा बड़े लेवल पर चले जाते हो तो फिर आपको स्टॉक के ऑप्शंस को ट्रेड करना होगा, सॉरी हाँ स्टॉक के ऑप्शंस को ट्रेड करना होगा। ये सेकंड स्टेप है। थर्ड स्टेप में क्या करना होगा, अब हम लोग डेरिवेटिव्स में काम करते हैं। डेरिवेटिव्स में भी लगा ऐसे ही नहीं, डेरिवेटिव्स में गए फिर हमें वहाँ पर डेरिवेटिव्स के फ्यूचर्स में काम करना होता है।
ये क्लियर होना चाहिए। उसके बाद में फ्यूचर्स छोड़ करके अब हम जाते हैं ऑप्शंस में काम करने। अगर हम जाएं तो ऑप्शंस वगैरह में काम करना कोई सिर्फ फील्ड वील्ड नहीं है, लेकिन फिर भी अगर, अगर काम करना तो options is a fourth step. उससे पहले तीन स्टेप्स आपको क्लियर करने होंगे। नहीं क्लियर करोगे ना करो। बहुत से लोग मजाक उड़ाते हैं मेरा, अरे नहीं आता है आपको इसलिए बोलते हो कि ऑप्शंस मत करो। बहुत से लोग बोलते हैं। कई लोग कहते हैं अरे सबका अपना अपना स्टाइल होता है, इसका ये मतलब थोड़ी ना है कि दूसरा बेवकूफ़ है। तो आप अपना काम करो, दूसरा उनका काम करने दो, तो कर तो रहे ही हो। लेकिन इसमें जान लेना क्या बुरा है कि अगर आप ऑप्शंस वगैरह में काम करो तो वो फोर्थ फील्ड होती है, फोर्थ स्टेप होता है एक्चुअली। अब इसके बाद में जब आप ऑप्शंस को बहुत अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर ले जाते हो तो फिर आप बढ़ते हो एमसीएक्स की तरफ काम करने के लिए। फिर आप क्रूड ऑयल देखते हो, फिर आप सिल्वर देखते हो, फिर आप गोल्ड देखते हो। हो गया, यहाँ पर भी रुका नहीं जाता है। अब स्टार्ट होती है आपकी फॉरेक्स मार्केट, जो कि एक्चुअली समंदर होता है पैसों का। ये तो बहुत छोटा-छोटा वो है, यहाँ पर आकर के मार्केट खत्म होती है। जिंदगियां कम पड़ जाएंगी, 400-500 साल लग जाएंगे लोगों को वहाँ पहुँचने में, अगर वो स्टेप बाय स्टेप आगे की तरफ बढ़ेंगे तो। एक एक स्टेप को कंप्लीट करते हुए ही हम लोगों को कैसे भी करके आगे की तरफ बढ़ना चाहिए। आपको कंटिन्यू लगातार आपको जंप मारनी है ना, आप मारो, लेकिन नुकसान ही करोगे। एक एज अ प्रैक्टिशनर आपको कर, काम करना तो आप फिर आपको इसी तरह से धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ना होगा। और ये चीज़ आपको पता है, आज से आपको मालूम है, तो किसी को भी बताना तो ये सारी चीज़ें उसको बताना। आपका टारगेट ऑप्शंस को ट्रेड करना नहीं है, प्राइस एक्शंस के थ्रू फाइनेंशियल मार्केट को ट्रेड करने में ऑप्शंस भी एक स्टेप है। बात ये शुरू कहाँ से हुई थी वो हम भूल ही गए, आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब जैसे ये हुआ ना, ये समझ में आया कि डे टाइम फ्रेम पर हम लोगों ने अपनी रीडिंग कर ली। इसमें ब-, ब-, सेंटर में सिर्फ एक बात ये रखना कि जब भी आप किसी फॉर्मेशन के थ्रू अपनी रीडिंग्स करोगे तो वो फॉर्मेशंस एक्चुअली इंपॉर्टेंट नहीं होती हैं। क्या उन फॉर्मेशंस ने आपको सही जगह पर पहुंचाया या नहीं पहुंचाया, यही ज़रूरी होता है। उसको देखो, उसे रियल वो एनालाइज करो। लोअर टाइम फ्रेम पर भी अगर आपको कोई फॉर्मेशन दिख रही है तो उसको एनालाइज करो। दिन में आपको 20 जगह दिखाई पड़ेंगे। अब यहाँ पर हम लोगों को देखना है तो देखो यहाँ पर इससे लेते हैं, जैसे डिक्रीजिंग लोज बना, आप इसको मार्क कर लो। चलो डिक्रीजिंग लोज को हमने मार्क कर लिया। आसानी से पहले इसको देख लो कि यहाँ पर क्या हो रहा है। हमने अगर कोई एक पॉइंट मार्क किया है तो वहाँ पर और क्या हो रहा है, ये चीज़ आप देख लो। अगर ऐसे इन बिटवीन आपको एरिया निकाल लोगे कि लो हमने देखो निकाल लिया, तो प्राइस यहाँ से up and down up and down दोनों ही दिशाओं में ब्रेकआउट कर रहा है। ये लो ऊपर ऊपर, आपको कोई कुछ भी ऐसा नहीं लगेगा कि प्राइस देखो यहाँ पर सपोर्ट ले रहा है, यहाँ रेजिस्टेंस ले रहा है, वो बिल्कुल इन बिटवीन है। लेकिन वही अगर हम आपसे कहें कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक आप ड्रॉ करो तो हो ना हो ये आपको सपोर्ट एरिया दे देगा। तो फर्क समझो ऊपर वाले लेवल्स में और नीचे वाले लेवल्स में।
तो जिस तरह के लेवल्स नीचे वाले उस पर काम करना होगा। अच्छा, दूसरी बात, ज़रूरी नहीं है कि नीचे वाले लेवल्स पर अगर आपको किसी फॉर्मेशन ने पहुंचाया तो ऊपर वाले लेवल्स पर आप खुद ही आए हो। हो सकता है यहाँ पर भी आप किसी फॉर्मेशन के थ्रू ही आए हो, लेकिन हम यहाँ पर उस फॉर्मेशन, अभी हमने जैसा बताया था कोई वैल्यू नहीं है उसकी, हम मानेंगे ही नहीं उसको, उसने हमें गलत जगह पहुँचाया, तो हमें देखना होगा। हम अप साइड की तरफ हैं, यहाँ हैं, डिक्रीजिंग लोज हमने मार्क कर लिया। अब देख लो क्या हो रहा है वहाँ, पढ़ो समझो कि एक हमारा रेजिस्टेंस पॉइंट है, रेजिस्टेंस है, प्राइस देखो हाई वॉल्यूम के साथ में आपका अप साइड की तरफ गया, वापस से इस एक जिस कैंडल ने ब्रेकआउट किया था प्राइस उसके ऊपर निकला ही नहीं, उस रेंज के अंदर ही अगेन एंड अगेन उस रेंज के अंदर ही क्लोजिंग कर रहा है। वापस देखो प्राइस अब इस रेंज पर आ गया तो इसने एक गैप डाउन ओपनिंग दी, गैप डाउन ओपनिंग तो दी, बट देखो प्राइस ने हमारी इस ग्रीन वाली कैंडल को छोड़ा नहीं, इस रेंज के अंदर ही है, है ना, यहाँ पर है। अब ये ऊपर की तरफ तो जा रहा है but with low volume, low volume से ऊपर की तरफ जा रहा है। सबसे पहली चीज कि प्राइस अपनी जिस रेंज को हाई वॉल्यूम के साथ जिसने ब्रेकआउट किया था वापस से प्राइस हमारी उसी रेंज के अंदर आ गया और क्लोजिंग दे दी। नेक्स्ट डे फिर से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया, लेकिन अपने हाइस को प्रोटेक्ट करता हुआ ही, देखो हाई ऊपर हाई ऊपर, फिर से देखो हाइस ब्रेक नहीं हुए, लो वॉल्यूम के साथ में प्राइस ऊपर की तरफ गया और ये फिर से कहाँ पर है, रेजिस्टेंस पर है। जब तक प्राइस यहाँ पर रहेगा वो रेजिस्टेंस पर ही रहेगा। अभी के प्राइस एक्शंस को देखते हुए वो रेजिस्टेंस है। पार्टीशन करो, ये बहुत सुकून भरा काम है, लेकिन याद रखना ये मुश्किल है। मुश्किल इन द सेंस कि जब तक अच्छी खासी प्रैक्टिस नहीं हो जाती तब तक मुश्किल ही है। तो ऐसा मान करके चलोगे कि नहीं बहुत आसान है तो हम तो कर ही लेंगे इसको, तो करो। आसान मान लेने भर से चीज़ आसान नहीं हो जाएगी, है ना? है इजी, बहुत मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, लेकिन एक सफिशिएंट टाइम ऑफ प्रैक्टिस के बाद। यहाँ पर देखो ये मेरा डेली का पॉइंट ऑफ एक्शन है, डेली का एरिया। मालूम है कि वहाँ से क्या हो रहा है, बार बार प्राइस हमारे नीचे की तरफ ही आ रहा है। क्या करना है, यहाँ पर हमें लोअर टाइम फ्रेम पर अपनी फॉर्मेशंस देखनी है। इन फॉर्मेशंस को देखो, यहाँ पर देखो ये बनी है ना, ये ग्रीन कैंडल बन गई, इसने बना दी एक सपोर्ट पॉइंट। जैसे सपोर्ट टूटे आप यहाँ पर ट्रेड करो। अगले दिन क्या हुआ, प्राइस हमारा देखो नीचे से ऊपर की तरफ आया। अब हमें क्या करना है, अगर ट्रेड मारना है तो अपने लेवल्स हम फाइंड करेंगे, अपनी फॉर्मेशन फाइंड करेंगे। यहाँ पर क्या बना हुआ, प्राइस नीचे की तरफ से आया, काम करो। तो जितनी आसानी से और जितने ब-, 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 कम शब्दों में सारी चीज़ें हम आपको बता रहे हैं, तो इससे मिसअंडरस्टैंडिंग मत रखना। हो सकता है क्योंकि ये ब-, चार्ट को देखते देखते थोड़ा सा ब-, आँखें अपनी रवां हो जाती हैं, आसानी से दिखने लगता है। जब आप करोगे तो हो सकता है इतनी आसानी से ना दिखाई पड़े। क्लैश मत करना कि यार वो समझा रहे तो बड़ा आसानी से हो जाता है, हम करते तो हो ही नहीं रहा है, क्या करें समझ में नहीं आ रहा है। तो इससे बिल्कुल ब, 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 मतलब डिस्ट्रैक्ट मत होना, उदास ना होना। हो सकता है अभी जब हम समझा रहे तो आपको क्लियर हो जाएगा, लेकिन जब खुद के चार्ट्स ओपन करोगे तो हो सकता है इतनी अच्छी तरह से क्लियर ना हो, चीज़ें सब सामने रहेंगी। आप रैंडमली कोई स्टॉक उठा लो, अब जैसे ये हो गया, हम्म, ये तो बैंक निफ्टी वगैरह तो हम नहीं लेंगे, ये भारत फॉग है, आप भारत फॉग ले लो। ये जो तीन चार्ट्स हमने बताए अभी, इन तीन चार्ट्स को मंडे को देखना आप। ये हो गया, यहाँ हम असल में ये हमने ओके ये ट्रेड किया था हमने जिसमें स्टॉप लॉस गया था अपना। हाँ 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 समझ गए समझ गए समझ गए समझ गए समझ गए, वही कहीं जाना पहचाना लग रहा है। हाँ यही एरिया था, बिल्कुल इसी जगह से स्टॉप लॉस गया था अपना। ये देखो उस दिन जो लेवल हमने ड्रॉ किया था अभी भी वही लेवल ड्रॉ हुआ है। हम भूल गए थे भारत, ये भारत फॉग को स्टॉप लॉस गया था अपना। ये वाली कैंडल हमें याद है, डिक्रीजिंग लोज बना था ना उस दिन, बाई किया था हमने, हाँ हाँ बहुत अच्छे से याद है, इसमें स्टॉप लॉस किया था। लेकिन उसके बाद देखो अब क्या सीन इसके अंदर क्रिएट हो रहा है कि यहाँ पर सपोर्ट बना है ना, सपोर्ट बन जाने के बाद में प्राइस हमारा नीचे की तरफ आ गया, इसने एक्चुअली अपने सपोर्ट को डाउन साइड की तरफ ब्रेक कर दिया। तो उस दिन तो स्टॉप लॉस अपना चला गया, तो उसके बाद से एक्चुअली हमने फिर देखा भी नहीं, अभी हमने देखा इसको। अब ये अपने रेजिस्टेंस पर है, सपोर्ट को ब्रेक करके अपने रेजिस्टेंस को रिएक्ट कर रहा है। इसमें भी कुछ पढ़ने जैसा है, ये तो बहुत आसान है। यहाँ पर मास्टर कैंडल अगर हम निकालेंगे तो देखो एक कैंडल कौन सी बन रही है, हमें तो सबसे समझ में आ रही है ये ग्रीन वाली कैंडल ही समझ में आ रही है कि प्राइस इसके अंदर रुका, इसने दिया ब्रेकआउट, ब्रेकआउट देने के बाद में प्राइस हमारा वापस उस रेंज के अंदर ही आ गया। यहाँ देखो है ना, रेंज के अंदर आया, वापस से इसने सपोर्ट को भी तोड़ दिया, मतलब लगातार एक सपोर्ट टूटा, दूसरा सपोर्ट टूटा। नेक्स्ट सपोर्ट कौन सा है इसमें, सब कुछ सामने है आपके। नेक्स्ट सपोर्ट ये वाली कैंडल है, उसके नीचे इसने लास्ट वीक क्लोजिंग की है और फिर से हमें लग रहा है ये सपोर्ट तोड़ेगा अपना। ये जो ग्रीन वाली कैंडल आप देख रहे हो इसका लो, लास्ट वीक आपके लिए यही टास्क है। भारत फॉग उठाना, भारत फॉग को भूलना मत, इसको भी, इसको भी देखना, लगातार देखना आप लोग क्या होता है, क्या इसके अंदर रिजल्ट्स रहते हैं। अब अगर हमें इसे यहाँ पर ट्रेड करना होता तो हम लोअर टाइम फ्रेम पर जाकर के अपना सिर्फ ये देखेंगे कि इस एक जगह पर हो क्या रहा है। कंफर्मेशंस मिलते हैं, आप इस ग्रीन वाली कैंडल को मार्क करो, एक रेजिस्टेंस बना, यहाँ रेजिस्टेंस प्रोटेक्टेड है, सपोर्ट की ओर है ब्रेकआउट। आज जो भी चीज़ हमने बताई है इसकी फुल वीक करोगे प्रैक्टिस, इस प्रैक्टिस में किसी भी तरह की कोई कमी नहीं होनी चाहिए। कल हम लोग करेंगे ट्रेड डिस्कशंस और जो भी क्वेश्चन आंसर्स रहेंगे वो क्वेश्चन आंसर भी हम लोग कल ही करेंगे। अभी थोड़ा सा लेट हो गया है तो जो भी क्वेश्चन आंसर्स रहेंगे वो कल हम आप लोगों से डिस्कस करेंगे। इसको अच्छे से देखिएगा, रिकॉल करिएगा, जो नोट्स बनाए उन नोट्स में अगर कुछ कमी रहेगी तो नोट्स को ठीक से करेक्ट कीजिएगा। बाकी हम लोग कल मिलते हैं फिर वापस।